Hello friends, welcome to my YouTube channel Journey Of Hardwork. तो शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। तो आज DSSSB की सात थ्योरीज हम इस एक ही वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं कि कौन-कौन सी थ्योरीज आज हम कवर करेंगे। तो आज हम करेंगे Freud psychosexual development, Bruner's discovery learning, Ausubel meaningful verbal learning, पियाजे moral development, Kohlberg moral development, पियाजे cognitive development and Vygotsky socio culture theory. तो चलिए फ्रायड की थ्योरी से शुरुआत करते हैं। तो इस थ्योरी के अलग-अलग नाम हैं, साइकोसेक्सुअल डेवलपमेंट, साइकोडायनेमिक और साइको एनालिसिस। इन्होंने माइंड को एक आइसबर्ग की तरह देखा है, एक बर्फ की चट्टान की तरह, जिसमें ये टेन परसेंट कॉन्शियस है और नाइन्टी परसेंट अनकॉन्शियस है। और फिर इन्होंने माइंड को तीन अवस्थाओं में बांट दिया, कॉन्शियस, अनकॉन्शियस और उनके बीच का एक पार्ट सबकॉन्शियस। आइसबर्ग की तरह इन्होंने देखा तो आइसबर्ग का जो टिप है उसे बोलते हैं conscious mind. Personality is a three tier system. तो इन्होंने तीन चीजें दी हैं, इड, ईगो और सुपर ईगो। इड क्या है? इड पूरे तरीके से अनकॉन्शियस है, अचेतन है और इंस्टिंक्ट्स बेस्ड है। इसका सिद्धांत क्या है? प्लेजर। इसमें बच्चा जो भी करेगा वो प्लेजर के लिए करेगा। अगर उसको स्कूल जाने से प्लेजर मिल रहा है, खुशी मिल रही है तो वो जाएगा, नहीं तो वो नहीं जाएगा। वो सब कुछ प्लेजर के लिए करता है इस स्टेज में। जैसे कि सोते रहेंगे चाहे स्कूल छूट जाए, क्योंकि उसे तो आनंद आ रहा है, इस समय उसको बस प्लेजर चाहिए। नेक्स्ट है ईगो। ये पार्शियली कॉन्शियस है और ये वास्तविकता की बात करता है। उसके बाद है सुपर ईगो। ये टोटली कॉन्शियस है और इसका सिद्धांत है मोरालिटी। इस स्टेज में बच्चे को सही गलत की समझ आ जाती है, नैतिकता उसमें आ जाती है। अब जो ईगो है वो इड और सुपर ईगो, इन दोनों के बीच में एक मीडिएटर का काम करता है। जो स्लिप ऑफ टंग होता है वो भी होता है सबकॉन्शियस में।
फ्रायड एक तरह की एनर्जी की बात करते हैं जिसे कहते हैं लिबिडो। इसमें तीन चीज़ें आती हैं, ड्राइव, अनकॉन्शियसनेस, सेक्सुअल अर्ज, और लिबिडो इड का ही एक हिस्सा है। अब एक टर्म आती है फिक्सेशन। तो अगर ये एनर्जी बहुत ज़्यादा प्रयोग की गई है या बहुत कम, तो दोनों ही स्थिति में क्या आ जाता है, फिक्सेशन आ जाता है, जिसकी वजह से कुछ नेगेटिव इफेक्ट्स पड़ते हैं। और इस बात के लिए इसकी आलोचना भी की जाती है कि इन्होंने सेक्सुअल अर्ज पर ज़्यादा फोकस किया और एनवायरनमेंट पर इन्होंने कोई ध्यान नहीं दिया। फिक्सेशन कब होता है? एक अगर तो नीड्स फुलफिल नहीं होती हैं या फिर नीड्स ओवर फुलफिल होती हैं तब। अब इनकी जो थ्योरी है उन्हें हम पांच, उनकी पांच स्टेजेस हैं और इसे याद कैसे रखेंगे, ओ ए पी एल जी से। ट्रिक जो कि आपने सुनी भी होगी, O Amarpal L G T V लाना। तो सबसे पहली है ओरल स्टेज, जो कि जीरो से एक साल की अवस्था है। अब इसमें मेन एक्टिविटी क्या होती है, सकिंग होती है। बच्चा अंगूठा चूसता है। शिशु को कोई भी चीज़ मिल जाए वो उसे सकिंग करने से उसको प्लेजर मिलता है। नेक्स्ट है एनल स्टेज, जो कि एक से तीन साल की अवस्था और इसमें मेन एक्टिविटी होती है टॉयलेट ट्रेनिंग। अब इस स्टेज में या तो वो बहुत सफाई से रहने लग जाता है या फिर बहुत गंदा सा रहने लग जाता है, तो ये इसका प्रभाव है। अगली जो स्टेज है वो है फैलिक स्टेज, तीन से छः साल की ये अवस्था है और डेढ़ से तीन साल में ईगो और तीन से छः साल की आयु में सुपर ईगो डेवलप हो जाती है। ओडिपस और इलेक्ट्रा, तो ओडिपस की ट्रिक मैंने आपको ctet की वीडियो में बताई होगी कि ओडिपस में ओ आता है, बॉयज़ में भी बी के बाद क्या आता है, ओ आता है, तो ओडिपस होता है बॉयज़ में, बॉयज़ का माँ के प्रति लगाव, और इलेक्ट्रा इसका उल्टा है, इलेक्ट्रा होता है गर्ल्स में, गर्ल्स का पिता के प्रति लगाव। अगली जो स्टेज है वो है लेटेंसी, छः से बारह साल की अवस्था, जिसे हम स्कूल एज के नाम से भी जानते हैं, और इसी स्टेज को एरिक्सन ने बोला है इंडस्ट्री वर्सेस इंफीरियोरिटी। अब बच्चा स्कूल एक्टिविटीज़ में व्यस्त हो जाता है तो उसे लिबिडो एनर्जी ये लेटेंट स्टेज में चली जाती है। अगली है जेनिटल स्टेज, जो कि है चौदह से लेकर के डेथ तक, प्यूबर्टी टू डेथ। इसमें विषम लिंग के प्रति सेक्सुअल इंटरेस्ट और इड जन्म से ही होती है।
अब इन्होंने दो इंस्टिंक्ट्स दिए हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इरोज और थैनाटोस। इरोज को हम जानते हैं लाइफ इंस्टिंक्ट के नाम से और थैनाटोस को जानते हैं डेथ इंस्टिंक्ट के नाम से। लाइफ इंस्टिंक्ट क्या होगा? जैसे कुछ लोग गरीब होते हैं या कैसी भी स्टेज में होते हैं, वो हमेशा खुश रहते हैं, एक संतुलित जीवन यापन करते हैं, तो वो क्या है? लाइफ इंस्टिंक्ट में है, इरोज इसे कहा जाता है। थैनाटोस क्या होता है? डेथ इंस्टिंक्ट, यानी कि उन्हें चाहे कुछ भी मिल जाए वो संतुष्ट ही नहीं होते हैं, किसी भी स्थिति में वो खुश नहीं रहते, हमेशा नेगेटिव एनर्जी उनके आसपास रहती है, कभी-कभी वो इसके चलते खुद को नुकसान पहुंचा लेते हैं। तो ये है थैनाटोस। ये है फिक्सेशन और उसके साइड इफेक्ट्स। ये ओरल स्टेज, फिर एनल स्टेज, उसके बाद है फैलिक स्टेज, और अब आती है हमारी अगली थ्योरी जो कि है ईगो इकोलॉजिकल मॉडल थ्योरी। ये दी है यूरी ब्रोनफेन ब्रेनर ने। इसकी ट्रिक है M M E M C. तो एक एक करके इनकी स्टेजेस के बारे में जानते हैं। सेंटर में चाइल्ड है, उसके बाद एक एक करके स्टेजेस आती चली जाती हैं। सबसे पहले है माइक्रो सिस्टम। माइक्रो सिस्टम में क्या होता है, जब बच्चा अपने इमीडिएट एनवायरनमेंट के साथ डायरेक्टली कनेक्ट होता है, उनके साथ अंतःक्रिया करता है। जैसे कि इसमें इमीडिएट एनवायरनमेंट में कौन कौन आएगा, आपके पेरेंट्स आ जाएंगे, सिबलिंग्स आ जाएंगे, नेबर्स आ जाएंगे। अब अगर ये इंटरेक्शन जो हो रहा है इनके बीच में ये पॉजिटिव है तो फिर ये विकास के लिए भी अच्छा है, और अगर पॉजिटिव नहीं है तो फिर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। अब आता है मीजो सिस्टम। जब दो माइक्रो सिस्टम आपस में मिलकर काम करते हैं, जैसे कि पेरेंट्स और स्कूल जब इंटरेक्ट करता है बच्चे के विकास पर बात करने के लिए, तो ये किस में आएगा, ये मीजो सिस्टम में आएगा। लाइक पीटीएम, ये किसका हिस्सा है, ये मीजो सिस्टम का ही एक हिस्सा है, या फिर पीयर्स और पेरेंट्स का इंटरेक्शन। अगला है एक्सो सिस्टम, एक ऐसी सोशल सेटिंग जहां पर बच्चा डायरेक्टली तो पार्टिसिपेट नहीं करता है, पर ये बच्चे पर इनडायरेक्टली प्रभाव डालता है। फॉर एग्जाम्पल पेरेंट्स को ट्रांस पेरेंट्स के ट्रांसफ़र का बच्चे पर प्रभाव पड़ता है, तो इसी में आ जाते हैं parents work place, mass media, दूर के रिश्तेदार जो आपके होते हैं। अगली स्टेज है मैक्रो सिस्टम। सामाजिक सांस्कृतिक पक्ष बच्चे के विकास को प्रभावित करते हैं, तो इसमें आपकी सारी government policies, wealth, geographical location, ethnicity, ये सारी चीज़ें आती हैं।
उसके बाद है क्रोनो सिस्टम, लास्ट स्टेज। इसमें एक लंबे टाइम पीरियड के दौरान जो भी चेंजेस आते हैं वो क्रोनो सिस्टम में आते हैं। लाइक सोशो हिस्टोरिकल इवेंट्स हो गए, मेजर लाइफ ट्रांजिशन हो गए, divorce of the parents, changing school, moving to a different country. अब आती है अगली थ्योरी जो कि है डेविड ओजबेल की। ये क्या मानते हैं कि कॉन्सेप्ट्स, प्रिंसिपल्स और थॉट्स, इन सब की प्राप्ति निगमनात्मक तर्क से होती है। इनकी थ्योरी का नाम है मीनिंगफुल वर्बल लर्निंग थ्योरी, अर्थपूर्ण शाब्दिक अधिगम सिद्धांत। तो इसकी जो स्टेजेस हैं उसे हम याद रखते हैं आर एम आर डी से, यानी कि इन्होंने दी हैं चार स्टेजेस, जिसमें है सबसे पहले रोट लर्निंग यानी कि रट कर सीखना। तो रट कर सीखना में क्या होगा, फैक्ट्स जो भी हैं, डेटा जो भी है, उसको एज इट इज़ रट्टा लगाया जाता है बिना किसी समझ के, और एज इट इज़ लिख दिया जाता है या फिर बोल दिया जाता है। इसी को हम बोलते हैं रोट लर्निंग। उसके बाद है मीनिंगफुल लर्निंग, अर्थपूर्ण अधिगम। बच्चा जो भी सीखता है वो समझ कर ही सीखता है, इस तरीके से वो समझ आ, समझता है, सीखता है कि उसका अर्थपूर्ण अधिगम हो, उसकी लाइफ से कनेक्ट करना, तभी तो अर्थपूर्ण अधिगम होगा। उसके बाद है रिटेंशन लर्निंग। अब इसमें रोट और मीनिंगफुल लर्निंग, इन दोनों का कॉम्बिनेशन आ जाता है। कोई भी चीज़ दिमाग में टिके, चाहे वो रट कर हो या समझ कर हो, इसीलिए इसे रिटेंशन या रिसेप्टिव कहते हैं। तो इसमें दोनों का कॉम्बिनेशन आ गया। अब कैसे भी लर्निंग हो, बस हो जाए, चाहे वो समझ कर हो जाए चाहे रट के हो जाए, तो दोनों का कॉम्बिनेशन है। अगली जो स्टेज है वो है डिस्कवरी लर्निंग, एक्टिविटी या एक्सप्लोर करके सीखना, जिसमें बच्चा लर्निंग बाय डूइंग कर रहा होता है। अगली थ्योरी है जीरोम ब्रूनर की थ्योरी। ये एक कॉग्निटिव कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं और इन्होंने डिस्कवरी लर्निंग का कॉन्सेप्ट दिया है। इसमें बच्चा ज्ञान को खुद कंस्ट्रक्ट करता है। एक मेन चीज़ है कि इन्होंने टेट पर जोर दिया है। अब ये वो वाला टेट नहीं है आपका ctet वाला, mptet वाला या यूपी टेट वाला। तो यहाँ पर टेट क्या है, यहाँ पर टी से मतलब है थिंकिंग, ई से मतलब है एक्सपीरियंस और टी से मतलब है ट्रेनिंग। तो अब जो जीरोम ब्रूनर है उन्होंने बात की है स्पाइरल करिकुलम की, वर्तुलाकार पाठ्यचर्या की, यानी एक टॉपिक दूसरे से कनेक्ट करे, ज्ञान को पूर्व ज्ञान से जोड़ना। तो इन्होंने स्पाइरल करिकुलम का भी कॉन्सेप्ट दिया है।
अब स्टेजेस कौन सी दी हैं? इन्होंने तीन स्टेजेस दी हैं, इसमें तीन आएंगी। ई आई एस से आप इसे याद रख सकते हैं, इनएक्टिव, आइकोनिक और सिंबॉलिक। एक एक करके जानते हैं। इनएक्टिव में क्या होगा? रिप्रेजेंटेशन थ्रू एक्शंस, यानी यहाँ पर बच्चा एक्टिव है। इसी इनएक्टिव में ही आप एक्टिव को ढूंढ लीजिए। आइकोनिक क्या है? इमेजेस के माध्यम से, आइकन्स के माध्यम से बच्चा सीखता है, summarising visual and sensory organisation. उसके बाद अगली है सिंबॉलिक लर्निंग। तो इसमें भी नाम से ही पता चल रहा है, सिंबल्स के माध्यम से बच्चा सीखता है, यानी कि यहाँ पर क्या आ जाती है, उसकी एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग आ जाती है, लैंग्वेज, नंबर एंड लॉजिक। एक और चीज़ है कि स्कैफोल्डिंग की जब भी बात आती है तो हम जाते हैं वाइगोत्स्की के साथ, तो 99% होगा वाइगोत्स्की, बट अगर वाइगोत्स्की ऑप्शन में नहीं है तो फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो आपको फिर किसके साथ जाना है? आपको जाना फिर ब्रूनर के साथ, जीरोम ब्रूनर के साथ। अगली थ्योरी है अब कोलबर्ग की मोरल डेवलपमेंट की थ्योरी। तो नैतिकता क्या है? नैतिकता मोरल डेवलपमेंट वही है जब बच्चे को ये समझ में आ जाता है कि सही रास्ता कौन सा है, गलत रास्ता कौन सा है, दोनों में फर्क क्या है। एक होती है नैतिक तर्कणा, तर्क पर निर्भर करेगा कि नैतिक निर्णय क्या होगा। अब सबके अलग अलग तर्क हो सकते हैं। नैतिक तर्कणा संज्ञानात्मक परिपक्वता पर निर्भर करती है कि उस वो कोग्निटिव कितना मैच्योर है। अब है मोरल डिलेमा, नैतिक दुविधा। तो इसमें एक मोरल डिलेमा क्या था कि हिंज नाम का एक व्यक्ति था, उसकी पत्नी बहुत बीमार थी, वह जिस दवाई से ठीक हो सकती थी वो बहुत ज़्यादा महंगी मिल रही थी। अब अगर कोई ऐसी सिचुएशन आती है तो ऐसी सिचुएशन में इंसान क्या करेगा? वो उसे बचाने के लिए या तो बहुत ज़्यादा पैसा कमाना चाहेगा, अगर वो पैसा इतना कमा नहीं पा रहा है तो उसके पास दूसरा रास्ता बचता है चोरी का। तो अब यहाँ पर मोरालिटी को लेकर एक डिलेमा क्रिएट हो गया है कि कौन सी चीज़ सही है और कौन सी गलत है। स्टेजेस की बात कर लेते हैं तो स्टेजेस हैं छः, याद रखिएगा स्टेजेस छः हैं लेकिन लेवल तीन हैं। तो हर एक लेवल पर दो दो स्टेजेस दी गई हैं। सबसे पहले है प्री कन्वेंशनल, पूर्व पारंपरिक। अब इसमें जो पहली स्टेज आती है वो है ओबीडियंस एंड पनिशमेंट ओरिएंटेशन। बच्चा जो भी करेगा पनिशमेंट से बचने के लिए करेगा, उसे ये डर रहेगा कि अगर मैंने ये काम कर दिया तो फिर मुझे डांट पड़ जाएगी या मुझे पनिशमेंट मिल जाएगी, तो इन सबसे बचने के लिए बच्चा करता है। तो अगर यहाँ से हम हिंस डिलेमा को कनेक्ट करें तो फिर तो उसे चोरी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ऐसे तो फिर वो पकड़ा जाएगा, जेल चला जाएगा। दूसरी स्टेज है इंडिविजुअलिज्म एंड एक्सचेंज, या फिर इसे हम कहते हैं personal reward orientation. Tit for tat की अवस्था है कि मैंने तुम्हारे लिए ये किया तो तुम मेरे लिए वो करोगे, गिव एंड टेक। तो ये दो चीज़ें आपको इसमें ध्यान रखनी है।
अब आ जाता है अगला लेवल जो कि है conventional level. Good girl and good boy इसकी पहली स्टेज है। इसमें बच्चा जो भी करेगा वो या तो गुड गर्ल बनने के लिए कर रहा है या गुड बॉय बनने के लिए कर रहा है, ताकि उसके माता पिता उस पर गर्व करें। अगली जो स्टेज है इसमें वो है लॉ एंड ऑर्डर की, यानी कि नियमों का पालन तो रूल्स तो फॉलो करने ही पड़ेंगे हर हाल में। अगला है पोस्ट कन्वेंशनल लेवल। इसमें दो स्टेजेस आती हैं, जिसमें सबसे पहली है social contract and individual rights. तो अब तक तो वो नियमों का पालन कर रहा था क्योंकि उसकी मजबूरी थी, पालन करना ही पड़ेगा, रूल्स बनाए गए हैं तो फॉलो करने पड़ेंगे। लेकिन अब क्या होता है, अब वो किसी की भलाई के लिए नैतिकता का उल्लंघन कर सकता है, यानी कि वो रूल्स को अपने अकॉर्डिंग चेंज करने की बात कर रहा है। अगला है यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल्स। बहुत सारे लोगों की भलाई के लिए निजी स्वार्थ नहीं देखा जाता है, तो यहाँ पर स्वार्थ को त्यागने की बात कही गई है। अब इसकी आलोचना क्यों होती है, क्योंकि एक तो ये थ्योरी सभी संस्कृतियों पर लागू नहीं होती है, दूसरा इसमें भेदभाव की भी बात की गई कि जो सैंपल्स थे वो पक्षपाती थे, और ये पक्षपाती सैंपल्स की बात किसने कही है ये आपको पता होनी चाहिए, वो कही है कैरल गिलिगन। अब अगली थ्योरी है पियाजे की मोरल डेवलपमेंट की थ्योरी। तो मोरल डेवलपमेंट अब आपको पता चल गया है कि क्या होता है। तो अब पियाजे क्या कहते हैं कि बच्चों में पहले रिजिड होता है क्या मोरल डेवलपमेंट, या जो भी नियम वो फॉलो करता है कि नियम बदले नहीं जा सकते हैं, गलती की है तो पनिशमेंट मिलेगी ही मिलेगी। लेकिन अंत तक आते आते बाद में क्या आ जाती है, फ्लेक्सिबिलिटी आ जाती है। तो अब इन्होंने मेन दो स्टेजेस दिए हैं मोरल डेवलपमेंट की, एक तो है हेट्रोनोमस मोरालिटी, एक है ऑटोनोमस मोरालिटी। हेट्रोनोमस क्या है, ये बाहर से थोपी जाती है, जबकि ऑटोनोमस क्या है, ये अंदर से खुद से आती है कि हाँ मुझे ये काम करना है, मुझे मोरालिटी को फॉलो करना है। डिफरेंस क्या है, हेट्रोनोमस क्योंकि बाहर से थोपी जाती है तो एक्सटर्नल रूल्स आएंगे इसमें, जबकि ऑटोनोमस में आ जाएंगे इंटरनल। हेट्रोनोमस में होता है सर्वव्यापी न्याय, कि बच्चे को ये लग रहा होता है कि हाँ कोई ताकत है जो उसको ऑब्जर्व कर रही है, उसे देख रही है, भगवान देख रहा है उसे, ये चीज़ रहती है। और ऑटोनोमस में होता है morality of cooperation. Heteronomous rigid, जबकि जो ऑटोनोमस है वो फ्लेक्सिबल है। हेट्रोनोमस में नियमों में परिवर्तन संभव नहीं है, गलती की है तो दंड मिलेगा, लेकिन जो ऑटोनोमस है वहां पर चेंज आ जाता है। इसके अलावा कुछ अन्य स्टेजेस और दी गई हैं जिसमें सबसे पहले है एनोमी। अब ये क्या है, बच्चे के लिए जिस चीज़ से प्लेजर मिल रहा है वो सही है और जिस चीज़ से पेन मिल रहा है वो गलत है।
अगला है हिट्रोनोमी ऑथोरिटी, बाहर की ऑथोरिटी, माता पिता या टीचर जो भी है उसके रूल्स को फॉलो वो करेगा। यानी कि फिर से वही बात, हिट्रोनोमी मतलब बाहर से थोपी जा रही है उस पर नैतिकता। इसके अलावा है हिट्रोनोमी रेसिप्रोसिटी, जो अगली स्टेज दी गई है। इसमें जैसे को तैसा वाली बात आ जाती है। और ऑटोनोमी जो अगली स्टेज दी गई है वो है कि अपने निर्णय अपने तरीके से लेने की बात आ जाती है। अब अगली थ्योरी आती है जीन पियाजे की कोग्निटिव डेवलपमेंट की थ्योरी। तो पियाजे क्या कहते हैं कि बच्चा एक लिटिल साइंटिस्ट है, वो खुद चीज़ों को कंस्ट्रक्ट कर सकता है, अपने ज्ञान का निर्माण बच्चा खुद करता है। तो अब कोग्निशन में क्या क्या आता है, जो भी आपके दिमाग से रिलेटेड है वो सब आपका कोग्निशन में आ जाएगा। लाइक आपकी थिंकिंग है, इमेजिनेशन है, प्रॉब्लम सॉल्विंग है, रीजनिंग है, परसेप्शन है, डिसीजन मेकिंग है, अटेंशन है, मेमोरी है या अंडरस्टैंडिंग है। अब स्कीमा, स्कीमा एक टर्म दी है इन्होंने, तो स्कीमा जहाँ पर भी दिख जाए वो किससे रिलेटेड है, पियाजे से रिलेटेड है। स्कीमा है क्या, ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर है ये नॉलेज का, या basic building blocks of mind इसे हम कह सकते हैं। एक एग्जिस्टिंग नॉलेज होती है। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है जिसमें बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि बच्चों का जो चिंतन होता है वयस्कों से वो कैसे भिन्न होता है। तो गुणात्मकता में भिन्न होता है, ना कि मात्रात्मक, मात्रात्मकता में। कहने का मतलब क्या है कि सोचते तो बच्चे भी उतना ही है जितना कि बड़ा, बड़े लोग सोचते हैं, लेकिन उनकी थिंकिंग में और उनकी थिंकिंग में बस गुणात्मकता का फ़र्क आ जाता है, यानी कि काइंड में डिफरेंट है और अमाउंट में सेम है। तो आपको यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है। अब पियाजे जो है वो एक जेनेटिक एपिस्टेमोलॉजिस्ट भी हैं। इनके अनुसार विकास अनिरंतर है, अवस्थाओं में होता है। और अगर आपसे पूछा जाता है कि रेडिकल कंस्ट्रक्टिविस्ट कौन है तो वो भी पियाजे हैं। एपिस्टेमोलॉजी क्या होती है, थ्योरी या ओरिजिन ऑफ नॉलेज। अब पियाजे क्या कहते हैं कि बच्चों का जो मैक्सिमम जो कोग्निटिव डेवलपमेंट होना होता है वो चौदह से पंद्रह साल तक हो जाता है। अब इन्होंने चार फैक्टर्स दिए हैं जो आपको पता होने चाहिए। एम ई एस ई से इसे आप याद रखेंगे। एम से है मैचुरेशन, ई से है एक्सपीरियंस, एस से है सोशल इंटरेक्शन और ई से है फिर से इक्विलिब्रेशन। इक्विलिब्रेशन को भी दो भागों में बांटा जाता है, अडाप्टेशन और ऑर्गेनाइजेशन। अब अडाप्टेशन में आ जाता है स्कीमा अपडेशन, जिसे हम दो भागों में बांटते हैं, एक है असिमिलेशन और एक है अकोमोडेशन। असिमिलेशन क्या होता है कि पूर्व ज्ञान में कुछ नया ऐड करना।
और अकोमोडेशन होता है पूर्व ज्ञान में जब चेंज की बात आ जाती है, मॉडिफिकेशन की बात आ जाती है, एडजस्ट की बात आ जाती है या मैनिपुलेट की बात आ जाती है। फॉर एग्जाम्पल बच्चे ने चार पैर वाला जानवर देखा है, उसे वो कहता है डॉग, तो यहाँ पर हो गया असिमिलेशन। लेकिन फिर से वो वो किसी चार पैर वाले एनिमल को देखता है और फिर से बोल रहा है कि ये तो डॉग है, जबकि वो डॉग है ही नहीं, वो तो बिल्ली है या कुछ और है। तो अब उसने एक्सेप्ट किया इस चीज़ को कि नहीं, हर चार पैर वाला जो एनिमल है वो डॉग नहीं हो सकता है। तो यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर चेंज हो गया, मॉडिफिकेशन आ गया, इसीलिए अब ये एकोमोडेशन हो जाएगा। तो सबसे पहले होता है असिमिलेशन, फिर होता है इक्विलिब्रेशन, फिर एक नई सिचुएशन आ जाती है, जैसे कि अब बिल्ली आ गई थी उसके सामने, लेकिन उसने बोला क्या, उसने बोला का आ, कि वो तो डॉग है, जबकि वो तो कैट थी। तो अब यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर डिसइक्विलिब्रियम हो गया, और फिर वो करेगा उसमें चेंज, तो फिर क्या हो जाएगा, अकोमोडेशन। स्टेजेस जान लेते हैं। पियाजे ने चार स्टेजेस दी हैं जिसे आप एस पी सी एफ से याद रखेंगे। सेंसरी मोटर में क्या होता है, रिफ्लेक्स एक्शन, सेंसेस से सीखता है बच्चा, ऑब्जेक्ट परमानेंस की स्थिति आ जाती है। अंत तक आते आते स्टेज के बच्चा समझ जाता है कि हाँ चीज़ तो है लेकिन छुपाई जा रही है मुझसे बस, यानी कि उस चीज़ का अस्तित्व है। इमिटेशन, मोटर एक्टिविटीज़ और गोल डायरेक्टेड बिहेवियर। उसके बाद है प्री ऑपरेशनल स्टेज, जो कि है दो से सात वर्ष की अवस्था। इसे हम बोलते हैं pre school age, pre logic stage. इसमें आ जाता है एनिमिज्म, जीववाद। अब लिमिटेशन से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो एनिमिज्म एक लिमिटेशन है। और ईगोसेंट्रिज्म, बच्चा अपने आप को ही सही मानता हो, उसके अपने तर्क ही उसके लिए सही हैं, बाकी सब गलत है। तो ये भी क्या है, ये एक लिमिटेशन है। इसके अलावा इरिवर्सिबल थिंकिंग, ये भी एक लिमिटेशन है। उसके बाद है सेंट्रेशन, लैक ऑफ कंजर्वेशन, ये भी एक लिमिटेशन है। और ट्रांसडक्टिव रीजनिंग, एक होता है सिंबॉलिक थॉट, बच्चा सिंबल्स बना बना के खेलता है, कोज एंड इफेक्ट भी इसी में होता है। फॉर एग्जाम्पल कपड़े सूख रहे हैं तो क्यों सूख रहे हैं, क्योंकि धूप आ गई है, तो कोज एंड इफेक्ट। इससे आपसे एग्जाम्पल देकर क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर है प्री ऑपरेशनल, जिसे दो भागों में बांटा जाता है। पहला है प्री कॉन्सेप्चुअल, दो से चार वर्ष की अवस्था, और दूसरा है इंट्यूटिव, चार से सात वर्ष की अवस्था। प्री कॉन्सेप्चुअल में क्या होगा, ईगोसेंट्रिज्म होगा और एनिमिज्म होगा, जबकि इंट्यूटिव में सिंबॉलिक थॉट, ट्रांसडक्टिव रीजनिंग और सेंट्रेशन आ जाएगा।
कॉन्क्रीट में क्या है, बच्चे के सामने अगर कोई ऐसी चीज़ है जिसे वो देख सकता है, छू सकता है, तो ही वो सीखता है, यानी कि उसे चीज़ चाहिए अपने हाथ में, तो वो है कॉन्क्रीट ऑपरेशनल। इसमें क्या क्या आएगा, लॉजिकल थॉट आने शुरू हो जाते हैं, रिवर्सिबल थॉट भी आ जाते हैं। अब डिसेंट्रेशन, मतलब अब वो एक ही चीज़ पर फोकस नहीं करता, अब वो एक ही चीज़ को अलग अलग नज़रिए से देख सकता है। कंजर्वेशन आ जाता है, तो यहाँ पर सी से आपको याद रखना कंजर्वेशन आ जाता है, क्लासिफिकेशन आ जाता है, और एस से आपको याद रखना है सीरिएशन। इसके अलावा इंडक्टिव रीजनिंग इसी में आती है, लॉजिक एंड कॉन्क्रीट थिंग्स और ट्रांजिटिविटी। अगली जो स्टेज है वो है फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज। अब इसमें आ जाते हैं एब्स्ट्रैक्ट थॉट, उसमें कॉन्क्रीट थिंकिंग थी लेकिन यहाँ पर एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग है। इसके अलावा हाइपोथेटिको डिडक्टिव रीजनिंग आ जाती है। एक होता है एडोलसेंट ईगोसेंट्रिज्म, वो आ जाता है। बच्चे को लगता है कि सब उसको ही देख रहे हैं, तो इसे आप इमेजिनरी ऑडियंस भी कह सकते हैं। इसके अलावा पियाजे ने भाषा को महत्व नहीं दिया है। भाषा के बारे में कौन बात करते हैं, वो करते हैं वाइगोत्स्की। तो आप जानते हैं वाइगोत्स्की की सोशो कल्चरल थ्योरी के बारे में। वाइगोत्स्की एक सोशल कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं और मैंने पहले भी बताया कि इसे अब हम याद रखेंगे एस सी एल से, एस से सोसाइटी, कल्चर, लैंग्वेज, ये तीनों वर्ड जहाँ भी दिख जाते हैं आंसर क्या होगा, वाइगोत्स्की होगा। और वाइगोत्स्की भाषा को क्या मानते हैं, एक टूल मानते हैं। इसके अलावा एक टर्म दी है उन्होंने Z P D, zone of proximal development. तो ये क्या है, ये गैप है। ये वर्ड आपको याद रखना है, गैप। तो गैप आपको वर्ड मिलेगा ही मिलेगा अगर जेड पी डी से क्वेश्चन पूछा जाता है, क्योंकि ये वास्तविक विकास और संभाव्य विकास इन दोनों के बीच का गैप है, डिफरेंस है, या फिर डिफरेंस लिखा मिल जाएगा। वास्तविक विकास होता है कि बच्चा अभी कहाँ पर स्टैंड कर रहा है और संभाव्य विकास होता है कि किसी की हेल्प से वो कहाँ तक पहुँच सकता है। तो उन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वही है जोन ऑफ प्रोक्सिमल डेवलपमेंट। इसके अलावा स्कैफोल्डिंग की बात की है जो कि है एक टेम्प्ररी हेल्प, क्लूज की तरह हो सकती है, ये हिंट में हो सकती है या फिर हाफ सोल्व वर्कशीट हो सकती है या कुछ भी। एक दी है term M K O, more knowledgeable other, यानी ऐसा कोई भी व्यक्ति जिसे आपसे ज़्यादा नॉलेज है, जो आपको सिखा सकता है, वो क्या है, वो आपका एम के ओ है, यानी कि आपको स्कैफोल्डिंग देने वाला व्यक्ति। और यहाँ पर एज मैटर नहीं करती है, बस कोई भी व्यक्ति जिसे आपसे ज़्यादा नॉलेज है, जिससे आप सीख सकते हैं। इस, अब इसमें कोई भी हो सकता है, आपके पेरेंट्स हो सकते हैं, टीचर्स हो सकते हैं, बड़े भाई बहन हो सकते हैं।
वाइगोत्स्की क्या सोचते हैं कि भाषा और विचार ये जीवन के शुरुआती जो वर्ष होते हैं उनमें इंडिपेंडेंट होते हैं, लेकिन अंत तक आते आते फिर ये क्या हो जाते हैं, मर्ज हो जाते हैं, इंटरडिपेंडेंट हो जाते हैं। और ये मैंने पहले भी बताया कि पियाजे कहते हैं कि पहले विचार आता है, भाषा बाद में आती है। पी से पियाजे और वी से विचार। जबकि वाइगोत्स्की इसका उल्टा बोलते हैं कि पहले भाषा आती है, थॉट्स बाद में आते हैं। अब वाइगोत्स्की ने दी है थ्री फॉर्म्स ऑफ लैंग्वेज, जो कि है सोशल स्पीच दो साल की अवस्था, प्राइवेट स्पीच तीन साल, इसमें भी दो चीज़ें आती हैं, एक होता है सेल्फ रेगुलेशन, एक होता है सेल्फ डायरेक्शन। तो ये दोनों जब भी आपको दिखेंगे तो वो किसमें होंगे, वो प्राइवेट स्पीच में होंगे। इसके अलावा है साइलेंट इनर स्पीच। अब बच्चा अपनी अंतरात्मा से बात करता है, यानी आप बाहर सुन नहीं सकते कि उसके मन में क्या चल रहा है सात साल में। अब इनकी थ्योरी से हमें एजुकेशनल इम्प्लीकेशंस क्या मिलते हैं। सबसे पहला है रेसिप्रोकल teaching, यानी छात्र और अध्यापक दोनों एक दूसरे से सीख सकते हैं। पीयर ट्यूटरिंग, जो एज मेट्स हैं वो एक दूसरे से सीखते हैं। कोग्निटिव अप्रेंटिसशिप, ये क्या है? ये होता है कि अगर कोई भी एम के ओ हमें गाइड कर देता है तो फिर इसे हम बोलेंगे कोग्निटिव अप्रेंटिसशिप, लाइक इसमें इंटर्नशिप एग्जाम्पल हो सकता है। और इसके अलावा कोलैबोरेटिव लर्निंग, कोऑपरेटिव लर्निंग और असिस्टिव लर्निंग। तो आज हमने कर लिए हैं सात theories एक ही video में, और सिर्फ कंटेंट से भी कुछ नहीं होता, तो आपको प्रैक्टिस भी करनी चाहिए। और प्रैक्टिस के लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ टेलीग्राम पर एक बेस्ट ग्रुप का लिंक, तो अगर आप भी वहाँ पर प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप वहाँ पर जुड़ सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर nios से भी क्वेश्चन होते हैं और इसके अलावा CDP ही नहीं बाकी सब्जेक्ट्स के भी होते हैं। और अगर आपको video अच्छी लगी है तो आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। और इसके अलावा मेरे पास बायो, केमिस्ट्री, फिज़िक्स इन सब के भी notes हैं, तो अगर आप इनमें से किसी के notes चाहते हैं तो उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में लिख दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you.